बिसमिल्लाहिर रह्मान रुरहीम, असलाम अलेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप सब, आज मैं आप लोगों के साथ मकई की रोटी की रेसिपी शेयर करना चाहूंगी रोटी बनाने के लिए हमें जिनद्जा की जरुवत पड़ेगी, वो यह हैं, एक कप मैंने मकी का आटा लियावा है, और थोड़ा सा नीम गरम पानी आटा गूनने के लिए, थोड़ा सा ओल चाहिए होगा हमें, और वर्म टी स्पून के बराबर मैंने यहां नमक लिया है यहां पर मैंने लिया है एक बर्तन और उसमें मैं एट करें हूँ, एक कप मगी का आटा, वन टी स्पून नमक एट करें हूँ मैं इसमें, और इन दोनों को आपस में अच्छे से मिक्स करना है और अब मैं इसमें शामिल करूँगी थोड़ा सा पानी, और उसके बाद हमने अच्छे से इसका आटा गून लेना है याद रहे, आपने बिल्कुल नीम गरम पानी के साथ इसका आटा गूनना है आपने बहुत एध्याद के साथ मकी का आटा गूनना है और दस मिनट के लिए हम इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे यहाँ पर आपने एक प्लास्टिकी थेली देनी है जिसको आपने दो हिसों में काट लेना है और उसके बाद थेली की दोनों साइज को आपने ओल लगाना है आप देख सकते हैं मैं आपको लगा कर दिखा रही हूं यह देखें यह मैंने एक साइट को लगा लिया और इसी तरह मैंने इसके दूसरी साइट को भी लगा लेना है यहां पर आपने एक पेड़ा लेना है और दोनों शीट के बीज में आपने इसको डाल लेना है और बहुत ही एत्याद के साइट आपने इसको बेलना है रोटी बेलने के बाद आप किसी राउंची से इसको कार सकते हैं आप अगर इसको गोल शेप देना चाहें तो यहां में ले रही हूं एक बाउल का धकन उसी के साथ में इसको राउंड शेप देना जा रही हूं आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं यह राउंड शेप में कितनी अच्छी नजर आ रही है रोटी बिल्कुल तयार है तवा यहां पर गरम हो चुका है और उसके उपर थोड़ा सा ओयल लगा अगर आपने रोटी की एक साइट पका लेनी है तकरीबें आपने इसको 30 सेकंड तक पकाना है एक साइट को और उपर से भी आपने थोड़ा सा ओयल लगा लेना है रोटी को अब लोगों को एक साइट चेंज करके बिखना जाओंगी यह देखें आप देख सकते हैं अब यह बिल्कुल अच्छे से एक साइट पक चुकी है और अब हम दूसरी साइट को पकाएंगे तो जी यह रही हमारी दूसरी साइट आपने बहुत यह थियाद के साथ इस रोटी को पकाना है मैंने अकसर लोगों को देखा है मके की रोटी पकाते वक्त वो इस बात का बिल्कुल भी खयाल नहीं है करते हैं तो वो रोटी जल जाती है इसलिए आपने खयाल करना है मगे की रोटी को आपने बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर पकाना है लीजिए मगे की रोटी बिल्कुल तयार है आप इसको सरसों के साथ के साथ खा सकते हैं अगर आप लोगों को मेरी आज की रसीपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें अपना बहुत सारा ख्याल कीजिएगा मुझे अपनी दौाओं में याद रखिएगा अपना आप लोगों के साथ करें आप लोगों क्या आप